बाबा तारकनात मंदिर जो स्री तारकिष्षर मंदिर नाम से भी प्रसिद है पस्चिम बंगाल के हुगली जेला में स्थित है ये मंदिर तारकिष्वरधाम, रेल और सडक दोनों मार्ग से अच्छे से कनेक्टेड है दिल्ली से अगर आप जाना चाते हैं तो न्यू दिल्ली स्टेशन से या आनद भिया स्टेशन से आप ट्रेन ले सकते हैं सेयल्दा के लिए या हावरा स्टेशन के लिए अगर आप बिमान से जाना चाते हैं तो दिल्ली से आप फ्लाइट ले सकते हैं कोलकाता नेताजी सुवाश्चंद्र बोस एयरपोर्ट के लिए फिर यरपोर्ट से आपको कैब या बस पकरके हावरा ब्रिज क्रॉस करके आपको हावरा स्टेशन आना परेगा और हावरा स्टेशन से ही आपको तरकेश्वर धाम जाने के लिए ट्रेन मिल जाएगा हावरा से आरंबाग और तरकिश्वर दोनों लोकल ट्रेन चलता है जो आपको तरकिश्वर धाम पहुचा देगा स्टेशन से लगबग 5 मिनिट के पैदल दोरी में आपको मंदिर मिलेंगे जहाँ पे आपको बावा तारकनाथ जी का सिबलिंग देखने को मिलेगा और यहाँ पे आप जल भी चड़ा सकते हैं बंगाल में स्राबन के महिने में इस मंदिर में बहुती ज़्यादा भीर रहता है पूरा स्राबन महिना और स्राबन के सारे सोमबार यहाँ पे बहुती भीर होता है स्रद्धालू यहाँ पे सिपजी के उपर गंगा जल चड़ाते हैं लोकल ट्रेन में तरकेश्वर आते हुए आपको शेवरफूली जंक्षन देखने को मिलेगा यहाँ पे स्थित गंगा घाड में पुर्णार्थी स्नान करते हैं और यहाँ से गंगा जल को कावर में भरके ले आते हैं सिपजी को जल चड़ाने यह यात्रा कम से कम 25 से 30 किलो मेटर का होता है जो पुर्णार्थी इतना चल नहीं सकते वो बाबा के दुद्पुकुर में स्नान करके बाबा के उपर गंगा जल चड़ाते हैं बाबा तरकेश्वरधाम आपको एक ब़र जरूर विजिट करना चाहिए तरकेश्वर आ रहे हैं तो यहां के मिठाई चकना मत भूलिएगा तरकेश्वरधाम में आपको स्टेक करने की ज़रूरत नहीं है आप ट्रेन पकर के हावडा बापस आ जाये और हाउडा और कोलका तक घोम लीजिए वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे इस वीडियो को लाइक शेयर भी कीजिए